प्लेनेट सीरीज में एक बार फिर से आपका स्वागत है। Shani पहले और दूसरे घर के बाद अब हम आते हैं Shani के तीसरे घर की प्लेसमेंट पे। अगर आपके बर्थ चार्ट में Shani तीसरे घर में है तो ये Shani की बड़ी ही इंपॉर्टेंट पोजीशन है। यहां पे Shani अगर तो सही हो जाएं तो ये जीवन में धन धान्य की, जायदाद की, जमीन की बहुत प्रचुरता लेके आते हैं, अबंडेंस लेके आते हैं। लेकिन यही Shani यहाँ पे खराब हो जाए ना तो एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, दस दस, ग्यारह ग्यारह तरह की दिक्कतें लेके आते हैं। इस Shani को समझ के इसके अनुरूप चलना बड़ा ही जरूरी है, नहीं तो जीवन में संघर्ष कहां कहां से आ रहे हैं आपको पता भी नहीं चलेगा। नमस्कार, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। और इस प्लेनेट सीरीज में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तीसरा घर जो होता है ना कुंडली का, ये कम्युनिकेशंस का घर होता है, ये संपर्कों का घर होता है। बाहरी जगत से आप कम्युनिकेट किस तरह से करते हैं ये तीसरे घर से कंट्रोल होता है। देखिए, कम्युनिकेट करना बड़ा जरूरी पार्ट है लाइफ का। अगर कोई इंसान जितना मर्जी ज्ञानी हो जाए, रिसोर्सफुल हो जाए, वो अपने आप को एक्सप्रेस ही ना कर पाए, ढंग से लोगों से कम्युनिकेट ही ना कर पाए, अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विसेज, अपना ज्ञान लोगों तक पहुंचा ही ना पाए, तो उसका उसको जीवन में फायदा नहीं होता है। और जब फायदा नहीं होता है तो नुकसान तो पक्का होता है। तो जो थर्ड हाउस होता है ना, ये आपको कम्युनिकेट करने का घर होता है। यहां पे Shani की जो पोजीशन है ना, आपकी कम्युनिकेशन को भी प्रभावित करती है। जगत को आप दिखते कैसे हैं ये यहां के Shani डिसाइड करते हैं। थर्ड हाउस खाली कम्युनिकेशन का नहीं होता है, आप अपने वायदे पे, अपनी बातों पे कितने खरे उतरते हैं, थर्ड हाउस उसका भी होता है। भाइयों बहनों से संबंध कैसे होंगे, आपके जीवन में कैश लिक्विडिटी इसकी स्थिति कैसी होगी, ये भी थर्ड हाउस से पता चलेगा। तो यहां पे जो Shani है ना, ये इन सारी चीजों को कंट्रोल करेंगे। थर्ड हाउस के Shani, सबसे पहले हम बात करते हैं धन धान्य की। पैसे के मामले में जीवन में ये कैसे होते हैं। नॉर्मली थर्ड हाउस के जो Shani है ना, बाय डिफॉल्ट ये कैश लिक्विडिटी के लिए अच्छे नहीं माने जाते हैं। जीवन में बार बार ऐसे कारण आते हैं जिसकी वजह से इंसान जो है कैश लिक्विडिटी के प्रति बहुत ज्यादा सफोकेटेड फील करता है। उसको लगता है कि उसको पैसा दिख तो रहा है लेकिन उसके हाथ में नहीं है, या जितना पैसा आता है उसकी बरकत नहीं आ रही है। थर्ड हाउस के Shani ये चीज बहुत ज्यादा दे देते हैं। थर्ड हाउस के Shani अगर अच्छे हो जाएं, अब अच्छे कैसे होंगे वो भी मैं आपको इसी वीडियो में आगे चल के बताता हूं। थर्ड हाउस के Shani अगर अच्छे होंगे तो वो इंसान जो है ना, जायदाद पे जायदाद बनाता चला जाएगा। प्रॉपर्टीज के मामले में ये इंसान बड़ा लकी बन जाता है। लेकिन यही Shani जब खराब होंगे, बिना बात के लोगों से उसके बिगड़नी शुरू हो जाएगी, बात बात पे लड़ाई झगड़े विवाद शुरू हो जाएंगे। और सबसे जो बड़ी बात है ना, उनका जो आस पड़ोस है उसके द्वारा वो लोग जो हैं पीड़ित होने शुरू हो जाते हैं। ये होती है Shani के थर्ड में खराब होने की निशानी। अब हम बात करते हैं कि ऐसी कौन सी कंडीशंस हैं जिनमें ये Shani अच्छे होते हैं या खराब होते हैं। यहां पे इस Shani को अगर केतु का साथ मिल जाए, केतु का साथ किस तरह से, तीसरे घर में Shani के साथ अगर केतु आ जाए या इवन Shani का नेचुरल ऊर्जा का घर माना जाता है बर्थ चार्ट का दसवां घर, वहां पे भी अगर केतु आ जाएं तो फिर ये Shani हो जाते हैं जबरदस्त। ये Shani अब क्या करेंगे, उस इंसान को प्रॉपर्टी पे प्रॉपर्टी, उसके लाइफ में अपॉर्चुनिटी ही ऐसी आती है कि वो इंसान जो है प्रॉपर्टीज को बनाता चला जाता है। यहां पे मैं आपको एक और चीज रिकमेंड करना चाहूंगा, जिनके भी Shani 3rd house में है ना, उनके पास जब भी प्रचुर मात्रा में धन आए ना, बस उसको प्रॉपर्टी में कन्वर्ट कर लीजिए। अब केतु जहां पे भी हो, केतु का इलाज करके उसको सही किया जा सकता है, लेकिन 3rd house के Shani वाले के लिए इन्वेस्टमेंट के लिए प्रॉपर्टी जो है ना सबसे जबरदस्त सॉल्यूशन रहता है। प्रॉपर्टी में उनकी इन्वेस्टमेंट उनको कभी भी निराश नहीं करती है, बल्कि उनके पैसे में, उनके धन में बरकत बहुत लेके आती है। अब यहां पे Shani खराब किस तरह से होती हैं, जब Shani जो है 3rd house में हो और 11वें घर में कोई प्लैनेट्स हो। अब यहां पे 3rd house और 11वां घर ये एक दूसरे के करीबन करीबन बर्थ चार्ट में आमने सामने होते हैं। अब 11वें घर में जो भी प्लेनेट होगा ना, ये Shani सीधा उसको प्रभावित करेंगे। 11वें घर में चंद्रमा होगा, उस इंसान की इनकम और उसके जो मनी मैटर्स हैं मुरझाने शुरू हो जाएंगे। 11वें घर में सूर्य होगा, उस इंसान के संबंध जो है खराब होने शुरू हो जाएंगे, उसके जीवन में अजीब से खराब से घटनाक्रम रिपीटेड मोड में आते चले जाएंगे, उसके कोई भी काम जो है एंड पे आके जो है मुरझा जाएगा। 11वें घर में राहु होगा, वो इंसान जो है अचानक से होने वाली दुर्घटनाओं का शिकार हो जाएगा। 11वें घर में केतु होगा, तो केतु तो अच्छा है इस Shani के लिए, तो फिर उस इंसान की लाइफ में एक के बाद एक राजयोग जो है वो आते चले जाते हैं। तो 11वें घर में बैठे जो प्लेनेट है ना, ये इस Shani से सीधे सीधे प्रभावित होते हैं। तीसरे घर के Shani वाले जो लोग होते हैं ना, ये पेरेंटल गाइडेंस, पेरेंटल हेल्प ये ज्यादा या तो लेते नहीं है या इनको ज्यादा फलती नहीं है। सेल्फ मेड मैन होते हैं। जितना ये सेल्फ मेड बनने की तरफ जाएंगे, ये उतना ही अपने जीवन में तरक्की करते जाएंगे। फोकस भी जो है ना इनका, जितना फोकस हाई रखेंगे, जितना ये लोग एडिक्शन से बचेंगे, उतना अपने जीवन में ग्रोथ लेते जाएंगे। 3rd house के Shani के लिए एडिक्शंस जो हैं ये सबसे घातक होती हैं, सबसे खराब होती हैं। ये जो Shani है ना, ये इंसान को आदी होने पे, अब यहां पे देखिए जो एनिशिएंट स्क्रिप्चर्स है ना, कई बार क्या होता है लोग मक्खी पे मक्खी मारते हैं, कहते हैं 3rd house के Shani वालों को शराब बिल्कुल नहीं पीनी चाहिए, 3rd house के Shani वालों को नॉनवेज बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। अब भाई आप एक बात देखिए, जो फॉरेन कंट्री वाले लोग हैं जिनके भोजन में नॉनवेज या शराब लगातार एडिड है, उनके भी 3rd house के Shani, और हमने उनको तरक्की करते भी देखा है, तो फिर ये कैसे संभव है? ये चीजें जो हैं ये सबसे पहले तो इंडियन एनवायरनमेंट के हिसाब से कही गई है। इंडियन एनवायरनमेंट जो है, जो मौसम गर्म मौसम वाला देश है, यहाँ पे शराब या नॉनवेज की कभी भी बाय डिफॉल्ट जरूरत नहीं होती है। यहाँ पे वेजिटेरियन या जिसको टी टोटलर बोलते हैं ना, उनका सर्वाइवल जो है ये नेचुरल है और ये चीजें आर्टिफिशियल हैं। और दूसरी बात, इन चीजों का आदी होना, एडिक्शन जो है Shani को खराब करती है। तो 3rd house के Shani होंगे और वो शराब या नॉन वेज के एडिक्टेड हो जाएंगे, तो ये Shani उनके लिए कैश, लिक्विडिटी, पैसा, धन, धान्य सभी चीजों की बहुत ज्यादा कमी लेके आते हैं। अब यहाँ पे एडिक्शन केवल नॉन वेज शराब की नहीं है, एडिक्शन मोबाइल की भी है, एडिक्शन टीवी की भी है। किसी भी चीज का आदी होना जो प्रोडक्टिविटी किलर हो, यहाँ पे इस Shani को खराब करता है। तो अगर Shani 3rd house में है और आप इनमें से किसी भी चीज के एडिक्टेड हो ना, तो फिर आप संभल जाइए, ये Shani आपको जीवन में अब आगे नहीं बढ़ने देंगे। Shani यहाँ पे हो, काम क्या किया जाए? यहाँ पे Shani वालों के लिए प्रॉपर्टीज बनाने का, रियल एस्टेट का काम, प्रॉपर्टीज बना के बेचने का, प्रॉपर्टीज लेने बेचने का, ये सारे काम जो है बहुत सूट करेंगे। प्रॉपर्टीज की रिकवरी एजेंसी ले लीजिए, आपका काम इतना चल जाएगा कि आपका एक ब्रांड बन जाएगा। 3rd house के Shani वाले जो लोग हैं ना, कहा जाता है आई स्पेशलिस्ट भी बन जाए ना, तो ये बहुत ज्यादा इनके लिए अच्छा रह जाता है। अब आई स्पेशलिस्ट बनना हर एक के बस की बात नहीं होती है, लेकिन यहाँ पे यह एक उपाय भी इसी चीज से जुड़ा हुआ है कि 3rd house के Shani अगर इंसान की अपनी आंखें खराब होनी शुरू हो जाए तो वो आई ड्रॉप्स जो आयुर्वेदिक आई ड्रॉप्स होते हैं उनको फ्री में बांटना शुरू कर दे तो उसकी अपनी आंखें बच जाती हैं। इवन Shani यहाँ पे लिक्विडिटी एरर भी दे रहे हो ना, तो आई ड्रॉप्स को बांटना एक बहुत अच्छा उपाय कहा गया है। लेकिन ये आई ड्रॉप्स जो हैं ये आयुर्वेदिक हो, जिनका कोई साइड इफेक्ट ना हो, केवल वही प्रेफर करिएगा। कोई मेडिकेटेड या केमिकल वाले आई ड्रॉप बांटने की गलती मत करिएगा। अब Shani 3rd house में होते हैं तो और क्या उपाय किया जा सकता है? जैसे इसी वीडियो के शुरू में मैंने आपको बताया था कि केतु यहाँ पे एक Shani का सबसे बड़ा हेल्पिंग एलिमेंट है। केतु का जानवर होता है कुत्ता। 3rd house के Shani वाले लोग अगर घर में कुत्ता पाल लें तो ये उनके लिए सबसे जबरदस्त रेमेडी बन जाती है। अब ये Shani जो है जीवन में कोई काम रुकने नहीं देते हैं। अब ये Shani जो है जीवन में इनको हर कदम पे आगे ले जाते हैं। लेकिन अगर कुत्ता ना पाला जाए तो क्या किया जाए? उस केस में क्ले डॉग्स, तीन मिट्टी के कुत्ते जो हैं, ये घर पे रखने का भी एक प्रोविजन दिया गया है। तो तीन clay dog, specially black and white तरह के डॉग जो हैं, ये आप ऑनलाइन ले लीजिए, बाजार से ले लीजिए। क्ले डॉग्स जो हैं वो घर पे रखिए। वास्तु के अनुसार घर का जो दक्षिण कोना है, ये वहां पे आपको क्या किया जा सकता है, वहां पे या तो फर्श, अगर आप घर के प्लानिंग स्टेज में हैं तो घर के साउथ में, अगर आपके Shani थर्ड में है ना, घर के साउथ में ब्लैक एंड व्हाइट फर्श रख लीजिए, जो चेक वाला फर्श होता है। नहीं तो खाली चेस बोर्ड जो है ये घर के दक्षिण में रख लीजिए। ये भी पॉसिबल नहीं है तो घर के दक्षिण में ब्लैक एंड व्हाइट कर्टन्स लगा दीजिए। ये करना भी 3rd house के Shani वालों के लिए एक बड़ी जबरदस्त रेमेडी हो जाती है। 3rd house के Shani वालों के लिए एक और रेमेडी, घर का जो बैक एरिया है वहां पे अगर आप एक ऐसा कमरा क्रिएट कर देते हैं मोटे मोटे पर्दे लगा के जिसमें नेचुरल सनलाइट सीधे ना आ पाए, तो भी यहां का जो Shani है आपके लिए पॉजिटिव फल देने शुरू कर देता है। इस Shani वालों के लिए सबसे बड़ा परहेज क्या है? सबसे बड़ा परहेज है भाई, आपको ना दक्षिणमुखी प्रॉपर्टी लेनी है और ना ही आपको ईस्टर्न यानी पूर्वमुखी प्रॉपर्टी लेनी है। जी हां, पूर्वमुखी प्रॉपर्टी सभी लोगों के लिए एक जबरदस्त प्रॉपर्टी होती है, क्योंकि लोग कहते हैं हम ईस्ट साइड की प्रॉपर्टी ले रहे हैं, लेकिन अगर Shani 3rd house में है तो ईस्ट साइड की प्रॉपर्टी गलती से भी मत लीजिएगा, ये आपके जीवन में डिजास्टर का कारण बन जाएगी। यानी दक्षिणमुखी प्रॉपर्टी और पूर्वमुखी प्रॉपर्टी ये आपको लेना मना है।
तो ये था Shani 3rd house का आपके लिए विवरण कि 3rd house के Shani में एक परहेज क्या है, Shani 3rd house को समझना है तो कैसे समझना है, और अगर Shani 3rd house में आपको खराबियां दे रहे हैं तो उनके उपाय क्या करने हैं। तो प्लेनेट सीरीज में हम अगले वीडियो में मिलेंगे Shani 4th house के रिजल्ट लेके। तब तक बने रहेगा मेरे साथ, मिलते हैं बहुत जल्द। नमस्कार।